हेलो दोस्तों तो कैसे आप सुभी दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने पिछली वीडियो में सीखा कि हम लोग अलकेन को अलकिल कैसे बनाते हैं ठीक है तो वाट इस अलकिल ग्रूप और क्या होता है अलकिल ग्रूप इसके बारे में लोगों ने जान लिया है तो हम लोगों ने एक्जामपल देखा था प्रोप्यल था ने देखा था तो इसके ऐसे पाधो आये वीडियो में देखने हैं ढोन से हैं आप में शीकिंग ओने तो इसके पास एक प्रीasına rijal गरू बुटायीः गरूप मतलब क्या है दो जो होते हैं, दो carbon जो होते हैं, वो primary carbon होते हैं, एक carbon जो होता है, वो secondary carbon होता है, और जो तीन carbon, sorry, एक carbon जो और होता है, वो tertiary carbon होता है, मतलब दो carbon primary, एक carbon secondary और एक carbon tertiary होता है, ठीक है, अगर आप नहीं मानते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, आपके सामने बना हुआ है ठीक है दोस्तों तो यह देखिए आपके सामें लिए best क्या है अगर क्लिच नंबर पर थे यह देखिए अगर फर्री ब्युक्टए इस अगर जड़ा हो गया तो यह जो फ्रीवध्यों कि यह दूसरे कारबन पर है तो यह secondary secondary butane हो गया ठीक है अब देखिए एक और primary butane आपका possible है वो भी देख लीजिए जैसा कि मैंने ट्रिक में आपको बताया कि दो primary secondary एक tertiary होता है ठीक है तो यह देखिए primary अगर यह primary sorry अगर यह valency जो है आपकी free valency खाली हाथ डंडा कुछ भी कह सकते हो यार रटना ही तो है यादी तो करना है tricky तो समझना है concept ही तो है और कुछ है क्या क्यों स्टी में ठीक है दोस्तों तो यह देखिए अगर यह फ्री वैलेंसी है अगर यह primary carbon पे है तो यह primary butane हो गया फिर से अगर यह यह फ्री वैलेंसी है वैसे ही primary butyl secondary butyl primary butyl tertiary butyl ठीक है तो यह रहा आपका butane और आइए इसी समय देख लेते हैं हम लोग pentane pentane क्या होता है pentane होता है c5 h12 pentane होता है अपका ठीक है इसमें से अगर एक hydrogen निकाल देते हैं तो c5 h11 बन जाता है एक free valency लग जाती है इसी को हम लोग pentil group कहते है pentile group कहते है इसमें भी एक ध्यान देने वाली बात है कि इसकी जो trick है वह 431 431 431 431 उसकी क्या थी 211 211 211 ठीक ह तो इसमें जो होते है चार जो होते है वह primary carbon होते है तीन जो होते है वह secondary carbon होते है एक जो होता है वह tertiary carbon होता है ठीक है आपको जो pentil group बनाते है तो उसमें जो primary carbon होते है वह 4 होते है ठीक है चार हो सकते है maximum और जो secondary carbon होंगे वह 3 होंगे और जो tertiary carbon होंगे वह 1 यह सम maximum state में है इतने हो सकते हैं तो यह आपको याद रखना है कि कितने हो सकते हैं अगर हम पेंटिल ग्रूप को लेते हैं तो उसमें कितने प्राइमरी हो सकते हैं चार हो सकते हैं secondary carbon कितने हो सकते हैं टीन हो सकते हैं तर्सारी carbon कितने हो सकते हैं एक हो सकता है तो एक तीछ आपकी ion and pentane को हमने बनाया butyl are and bentil group ठीक है मिलते हैं next video में damn so near सीखते हैं ध्यान से ठीक है ते हैं इस video में इतना ही और channel नहीं होते channel को subscribe करदो यार एक बार मैं फिर से कह रहा हूँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो अपने फ्रेंड्स के साथ सेर करो और क्या है मौच करो क्याश्टी आसान हो गई है जैहिंद